ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
योगी जी तो कह रहे हैं कि चार लाख नौकरियां दी हैं।
अरे सर कुछ नहीं दिया, ऐसे ही बस बहला फुसलाने वाली बात है।
अच्छा।
आराम भाजपा का तो एक तरह से बहिष्कार होगा।
अच्छा।
हाँ, बहिष्कार होगा।
काम कर रही उनहत्तर हजार बच्चे शिक्षक बने, कोई ओबीसी का उसमें Saini पाल कश्यप कुमार कोई नहीं गया, वो सब भर्ती कर ली उन लोगों ने।
CCA चुनावी चर्चा में आपका स्वागत है। अभी हम शामली ज़िले की Thana bhawan seat पर हैं और यहाँ पर अभी हम जमालपुर गांव में हैं। यहाँ पर जो प्रत्याशी नज़र आ रहे हैं सीट पर, जिनका थोड़ा जिनके जिनके बारे में चर्चा हो रही है, सबसे पहले तो gathbandhan से अशरफ अली खान, भाजपा के प्रत्याशी हैं suresh rana, जो कि यहाँ पर विधायक भी थे, अभी जो टर्म ख़त्म हुआ है, और उसी के साथ साथ गन्ना मंत्री भी थे। लेकिन उसी के साथ साथ आज़ाद समाज पार्टी से Rakesh Saini जी भी लड़ रहे हैं। जिस गांव में हम फ़िलहाल हैं जमालपुर, ये मुख्य रूप से यहाँ पर Saini समाज के लोग रहते हैं और आज तक ये माना जाता था उत्तर प्रदेश में, पश्चिम उत्तर प्रदेश में कम से कम ये माना जाता था कि Saini समाज कहीं ना कहीं भाजपा का काडर वोट है। भारी मात्रा में आ, Saini समाज के वोट आ, आ, पिछले कई इलेक्शन चुनावों में देखा गया है भाजपा को जा रहे थे। क्या इस बार भी वही होगा, ये जानने की हम कोशिश करते हैं। आ, आ, जी साहब, आपका नाम?
सुरेश चंद।
हाँ जी, सुरेश चंद जी, आप यहाँ इस गांव के प्रधान, पूर्व प्रधान हैं।
सुरेश चंद नाम है। हाँ जी, हाँ जी।
आ, आप ये बताइए कि यहाँ पर जो मुख्य रूप से Saini समाज के लोग रहते हैं, आ, इस बार आप लोगों का किस तरफ रुझान है?
इस तरफ हमारा ये जो भाई राकेश जो हैं, जिस पार्टी से ये खड़े हुए, समाजवादी क्या पार्टी है, आज आज़ाद समाज पार्टी, इसको वोट देने का इरादा है ताकि ये BJP जो है, इन्होंने एक तो गन्ने का पैसा जो है वो नहीं आता, जिससे कि अपनी गरीब काश्तकार या काश्तकार अपनी रोजी रोटी अच्छी तरह से कर सके, खा सके।
हम्म आज़ाद। समाज पार्टी। हम्म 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 हम्म।
दूसरी बात महंगाई है, अच्छा जी, खाद की महंगाई है, बीज की महंगाई है, अच्छा जी, और जी एक यो जो सिलेंडर जो है ये बहुत महंगे हैं। नौकरी पेशा के लिए जो भी हमारे युवा वर्ग के बच्चे हैं वे जो के तो है उन्हें कोई नौकरी किसी किस्म की नहीं दी गई।
अच्छा प्रधान जी, पिछली बार आपका वोट कहाँ गया था?
पिछली बार हमने BJP को दिया था।
तो आप इतने क्यों हताश हो गए हैं पाँच सालों में? क्योंकि यहाँ तो बोला जाता है कि Saini समाज जो है वो तो भाजपा के अलावा कहीं देखता नहीं है।
तो हताश तो इस तरह से हो गया जी, वो करे ही कुछ नहीं, तो फिर तो हताश होना है ही, और क्या है इसके।
अच्छा, Saini, पिछली बार कहाँ वोट किया था आपने?
भाजपा में दिया था जी।
भाजपा में दिया था। तो ये बदलाव क्यों इस बार?
बदलाव इसलिए है जी, बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है, कोई भी बच्चा कहीं नहीं है। मिल हमारे यहाँ मिल है, गांव गोगमा हरड़, इसमें से रजपूतों को सबको नौकरी मिली हुई है। हमारे गांव में से पाँच सात गांव में से किसी को कोई नहीं नौकरी है।
लेकिन भाजपा तो कहती है कि हम हिंदुओं की पार्टी है, चाहे पिछड़ा वर्ग Saini हो या जनरल से राजपूत हो, हम तो सबको लेकर चलते हैं, सबका साथ सबका विकास।
लेकिन अजी ये गलत बात है जी।
क्यों आपको ऐसा नहीं लग रहा है?
नहीं जी।
अच्छा, जी साहब, आपका नाम?
जी।
आप बताइए, आप बताइए साहब, आप भी आज़ाद पार्टी Rakesh Saini को क्यों?
Saini को। हाँ जी। क्योंकि यहाँ पे कोई भी रोज़गार की कोई समस्या है उसमें वो नहीं मिल रहा, ना पेमेंट मिलता बिल्कुल भी। कहते थे पंद्रह दिन में मिल जाएगा, अब की बार कुछ भी नहीं मिला, एक दो दो साल हो जाता है।
तो कितनी देर से पेमेंट रुका है?
नहीं, पिछले साल से रुक रहा, एक साल।
तो आप एक चीज़ बताइए, आपके पास ज़मीन है, आप खेती करते हैं, इतना बड़ा अभी किसान आंदोलन हुआ, लेकिन ये बाहर के लोगों को कम से कम ये लगता था कि इस किसान आंदोलन में मुख्य रूप से जाट समाज के ही लोग हैं। क्या Saini समाज के भी लोग इस किसान आंदोलन के साथ खड़े थे?
सब खड़े थे जी वहाँ पे।
सारे किसान थे, मतलब किसी भी समाज के हों।
हाँ हाँ।
ठीक है। आ, कोई नौजवान आप लोग आइए ना सामने, आप आइए जी। आपका नाम साहब?
अन्नू कुमार Saini.
अन्नू जी, क्या करते हैं आप?
बस जी कुछ नहीं, बेरोजगार समस्या घर पे ही।
कितनी पढ़ाई करी है?
प्लस टू आईटीआई की है जी।
प्लस आईटीआई भी कर ली है, तो अभी कोई नौकरी नहीं मिली है?
आईटीआई कंप्लीट, कुछ नहीं मिला है सर।
योगी जी तो कह रहे हैं कि चार लाख नौकरियां दी हैं।
अरे सर कुछ नहीं दिया, ऐसे ही बस बहला में फुसलाने वाली बात है।
अच्छा, तो आप कहाँ इस बार वोट कर रहे हैं?
इस बार तो सर अपना भाई Rakesh Saini खड़े हैं, इनको वोट होगा।
तो Rakesh Saini की आप लोग बात कर रहे हैं, क्या ये आ, पार्टी आज़ाद समाज पार्टी देखकर कह रहे हैं या प्रत्याशी देखकर आप ज़्यादा उनकी तरफ आकर्षित हो रहे हैं?
नहीं सर ऐसा कुछ नहीं है, बाकी है कि आदमी अच्छे हैं जी जी, इस वजह से इनकी तरफ है जी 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 बिल्कुल।
आदमी अच्छे हैं तो प्रत्याशी पसंद है आपको? ठीक है। तो गन्ना मंत्री हैं आपके यहाँ से, इतने बड़े हस्ती यहाँ से निकल कर आ रहे हैं, पर भी आप मतलब हिंदुत्व का आइकॉन माने जाते हैं।
अरे सर गन्ना मंत्री है, मैं तो पिछली बार जब आईटीआई कंप्लीट किया तो मैं गन्ना मिल में गया अप्रेंटिस के लिए।
हम्म।
वहाँ पे जाने के बाद पता लगा कि भाई यहाँ पे तो राणा राणा की ज़रूरत है, बाकी और अदर कोई नहीं लग सकता।
आप तो कह रहे हैं कि राणा राणा की ज़रूरत है, अभी प्रमुख प्रधान जी भी यही कह रहे थे, लेकिन यहाँ तो देखने को वो तो कहते हैं कि हम सब हिंदुओं को साथ लेकर चलते हैं, बीस अस्सी बनाम बीस का चुनाव करेंगे।
अरे सर वो कहते कुछ है और करते कुछ है, ये तो सबको ही पता है उनका वो किस तरफ रुझान है की बार।
मनोज जी क्या करते हो?
मैं जी मजदूरी करूँ जी, मुझे दो साल हो गई टंकी पर रहते रहते जी।
अच्छा,
हाँ जी, ये लो मुझे एक भी रुपया नहीं मिला जी दो साल तक जी। एक बार मैं मंत्री के पास भी गया जी, मंत्री जी के पास भी गया जी, करेंगे तेरा काम करेंगे, ये लो काम नहीं हुआ जी मेरा।
नहीं हुआ आपका काम?
नहीं जी हुआ नहीं। दो
आपके ज़िले से ही तो जीत कर गए हैं, आपकी सीट से ही तो जीत कर गए हैं, आपका काम नहीं?
हाँ जी, हाँ जी, पिछली बार वोट दी थी हमने जी, नु करके जीत पूरी मोड़ लगाई थी दबा के।
अच्छा अच्छा
हाँ जी, हाँ इबका नहीं देते जी, इबका तो Rakesh Saini को वोट देंगे जी।
अच्छा, तो इस बार नहीं लगा रहे हो दबा के मोहर? अच्छा,
पिछली बार तो हमने दो दो वोट गिरी थी जी, दो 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 गिरी थी जी, दो दो।
दो दो वोट घेर दी थी। अच्छा, लोकतंत्र को पूरी तरह तीन तीन घेरोगे।
अरे इबका तीन तीन वोट गिरेंगे जी, तीन तीन। हाँ हाँ जी, हाँ जी,
चलिए, लोक लोक लोकतंत्र का फेस्टिवल इसको कहते हैं। आप मुझे ये बताइए, यहाँ राम मंदिर इतना आलीशान अयोध्या में बना, आप लोग खुश नहीं हैं उससे?
खुश है जी हम तो, खुश है जी हम तो।
तो फिर तो फिर वोट तो कर नहीं रहे हो।
और तो जब जब हमारा काम ही नहीं हुआ जी, दो साल तो मुझे टंकी पर रहते हो गए, पैसा मिला नहीं है कि नहीं मिला जी।
अच्छा,
हाँ जी, हम तो योगी जी से खुश है।
योगी जी से खुश हो लेकिन राणा जी से नाराज हो, तो यहाँ से राणा जी को हराओगे लेकिन बाकी जगह Saini समाज राणा योगी जी को वोट करेगा।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, Saini समाज, हाँ जी, योगी जी।
वोट पाने के लिए हिंदू हैं जी, वे वोट पाने के लिए हिंदू हैं।
जी बस बताइए सर।
भाई साहब, शामली जिले के अंदर संगठन के अंदर एक भी किसी Saini का नाम नहीं है।
हम्म हम्म
सबसे ज़्यादा यहाँ से जिले के अंदर जो पिछड़ों में आता है वो Saini है,
और कश्यप और Saini दोनों।
हाँ कश्यप।
कश्यप और Saini है।
जी।
जब विपक्ष में रहे तब तो झंडा थमा दे हमारे हाथ में, कहने लगे तुम जिला अध्यक्ष हो, तुम महामंत्री हो।
हम्म हम्म
और जब सत्ता आती है तो उस पर काबिज अपने आप हो जा। तो इसलिए भी Saini समाज नाराज है। ना तो हम सरकार में कहीं, ना हम संगठन में कहीं, तो क्या करें।
तो मतलब भाजपा के साथ खिलाफ जाने के लिए मुसलमान के साथ भी खड़े होने के लिए तैयार हैं?
नहीं, क्यों नहीं है, अपनों के, अपनों के लिए है जी।
बिल्कुल। अपनों के लिए।
हाँ, अपनों के लिए है।
ठीक है,
पिछड़ा, पिछड़ा कोई भी हो
जी अपनों के लिए साथ है।
अच्छा ठीक है।
उसके लिए है।
और भाई साहब एक हो रहे, ये सरकार द्वेष की भावना से काम कर रही।
हम्म बताइए सर।
उनहत्तर हजार बच्चे शिक्षक बने, कोई ओबीसी का, उसमें Saini पाल कश्यप कुमार कोई नहीं गया, वो सब भर्ती कर ली उन लोगों ने।
हम्म हम्म
और कुछ बच्चों ने पेपर दे दिया, उसमें जाति नहीं लगती, उनका बायोडाटा निकलवा के उन्होंने धरना दिया, तो उन्होंने पलट बजाना काम करा लखनऊ में, और उनमें बच्चे निकाल दिए उनहत्तर बच्चे। क्या सरकार उन्होंने बनाई थी पंद्रह परसेंट ने?
और ये तो आप ही के ही सीट से जीते।
और देखो हमारा गन्ना मंत्री, बाहर के लोग कहते हैं तुम्हारा तो गन्ना मंत्री बैठा, हमारे में तीन मिल, तीन मिल है शामली जिले में, तीनों का बकाया है। अब ये फिर भी वोट मांग रहे, देखो वोट मांग रहे, पैसा भी नहीं दिवा। ये इन्होंने कोई भी पैसा नहीं बढ़ाया पाँच साल में, ये पच्चीस बढ़ाए, वो भी उनका पेमेंट कब मिलेगा नहीं मिलेगा बाद की बात है। हर सरकार ने दस बीस पचास बसपा की सरकार में चालीस चालीस रुपये बढ़े किसानों के लिए। सरकार हितैषी बात कहेगी, सरकार हितैषी है।
पूर्वांचल में हम देख रहे हैं, जो पूर्वी उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो वहाँ राजभर समाज जो भी अति पिछड़े वर्ग में आते हैं उन्होंने अपना समाज, अपनी पार्टी बनाई है। वहाँ पर मौर्य समाज या कुशवाहा समाज के बड़े बड़े नेता वहाँ पर उस तरह से बने हैं जो समाज का नेतृत्व कर रहे हैं। कुशवाहा समाज का, निषाद समाज चाहे वो भाजपा के साथ है, लेकिन आज उनके पास भी अपनी एक पार्टी। आप लोग पश्चिम यूपी में अभी भी कश्यप Saini के उस तरह से इतने मजबूत नेता नहीं नज़र आ रहे हैं जो कि भाजपा या किसी और पार्टी के बाहर हों। आ, क्या आप उम्मीद कर रहे हो कि इसी दिशा में ही अब आने वाले दिनों में आप लोगों के भी संगठन, पार्टी और नेता बनेंगे?
बिल्कुल
हाँ
हाँ जी बनेंगे सर,
हाँ?
बनेंगे जी,
बिल्कुल बनेंगे,
बिल्कुल बनेंगे, बिल्कुल
हाँ?
इन्हीं पाँच सालों में तैयार होंगे, बिल्कुल बनेंगे।
बनेंगे।
और ये भाजपा से बाहर आएंगे?
हाँ जी बिल्कुल।
हाँ जी बिल्कुल, भाजपा से बाहर आएंगे। भाजपा का तो एक तरह से बहिष्कार होगा।
अच्छा,
हाँ, बहिष्कार होगा।
उन्नीस सौ तिरानवे में बहुजन समाज पार्टी और samajwadi party साथ आए थे और एक नारा लगा था, मिले मुलायम कांशी राम, हवा में उड़ गए जय श्री राम। क्या इस बार भी ये पचासी बनाम पंद्रह या मंडल बनाम कमंडल की चुनाव बन सकती है? क्या ये हिंदू मुसलमान की जगह ये चुनाव रोजगार और महंगाई के मुद्दों पर लड़ा जा सकता है? सच्चाई ये है कि यहाँ पर अभी जिस गांव में हम हैं, यहाँ पर सब लोग कह रहे हैं कि ये पहले भाजपा को वोट देते थे, Saini समाज का माना जाता था कि वो पूर्णतः रूप से भाजपा के साथ है, लेकिन क्या इस बार लग रहा है कुछ इसमें से टूट आ रही है? जुड़े रहें CCA के साथ, चुनावी खबरें उत्तर प्रदेश की आपकी आती रहें।